How to change speed of your clip in Premiere Pro with the help of 3 different methods आज की वीडियो में बात करेंगे कि आप Premiere Pro में अपनी वीडियो की speed कैसे change कर सकते हैं with 3 different methods So let's get started So okay आप देख सकते हैं कि मैंने टाइम लाइन में एक वीडियो इंपोर्ट करके रहे कि आप देख सकते हैं कि आप प्ले करके देख भाएंगी नॉर्मल वीडियो प्ले हो रही है हम अपनी वीडियो की speed 3 different methods से change कर सकते हैं जो हमारा first method है वो है speed and duration speed and duration को access करने के लिए simply आपको right click करना है अपनी clip पे select करके इन दने आपको हैं पर मिल जाता है speed and duration speed and duration dialogue window आपको जैसी open होती है आपको speed मिलती है duration मिलती है reverse speed, ripple add rate, shift, trailing and कई सारो options मिल जाते है speed में आपको हैं परसेंटेज मिलती है अभी हमारी जो वीडियो की speed हो 100% है like normal है अभी हमारी जो वीडियो की speed हो 100% है like normal है अभी हमारी जो speed बढ़ानी है या फिर गटानी है तो उसके लिए हमें आपे value एंटर करनी होगी like माल लीजिये मैं double करना चाता हूँ अपनी speed को तो मैं 200 कर दूंगा simply तो आप देख पहेंगे जो आपके duration है वो आपके two times कम हो चुकी है अगर मैं आप बढ़ा देता हूँ अपनी speed को आपके normal कर देता हूँ तो आप देख पहेंगे जो हमारी वीडियो की duration में आपको normal simply show होगी आप यहाँ पर duration भी एंटर कर सकते हैं कि आपको अपनी वीडियो है वो कितने टाइम में finish करनी है यहाँ पर 21 seconds शो हो रहा है आपको माल लीजिये 45 seconds तक या फिर अपनी प्ले करनी है वीडियो तो आप यहाँ पर simply 45 seconds एंटर कर सकते हैं उस इसलिए क्योंकि जो हमने duration डाली थी वह 45 seconds तक डाली थी जो हमारी वीडियो है वह हमारी 45 seconds तक प्ले होगी अब जैसी ओके करेंगे जो हमारी वीडियो है वह extend हो चुकी आप देख सकते हैं इसकी speed बहुत slow हो चुकी है अब हम इसे normal कर लेते हैं control z करके simply अब हम बात करते हैं अपने second method की क्या आप second method से अपनी वीडियो की speed को कैसे change कर सकते हैं जो हमारा second method है वह हमारा tool हम tool की health से अपनी वीडियो की speed increase कर सकते हैं और फिर decrease कर सकते हैं तो वो डूहला है rate stretch tool जो कि आपको simply हापे मिल जाता है rate stretch tool आप आर से एक्सिस कर सकते हैं simply window या फिर Mac में speed कम या ज़्यादा करने के लिए simply आपको वीडियो के end point पे जाना है and then आप यहापे अगर extend करेंगे भार की तरफ तो आप देख सकते हैं जो हमारी वीडियो की आपको duration show हो रही है कि कितने second आपकी duration हो इंक्रीज हो जाएगी देख सकते हैं हमारी जो speed आपको कम हो चुकिए जैस मैंने आपको पहली बताया अगर आप duration बढ़ाएंगे तो आपकी speed कम होगी अगर आप आपको जो अपने track है वीडियो track है उसे extend करना होगा थोड़ा सा expand करना होगा यहां पर आपको मिल जाता है FX इस FX पर आपको राइट क्लिक करना है और आपको आना है time remapping में आपको मिल जाता है speed जैसे आप speed select करेंगे तो आपको यहां पर simply एक bar show होगा एक line show होगी यह हमारी speed की line है अगर मैं इसे उपर extend करता हूँ तो आप देख सकते हैं हमारी जो speed आपको percentage दिख रही है कि कितने percent increase हो जाएगी तो आप देख सकते हैं 234% आपको show हो रही है अगर मैं आप अपना mouse release करूँगा तो आप देख पाएंगे जो हमारी वीडियो की speed है वो तो बड़ेग तो इसे साब से आप अपनी वीडियो की duration को कम कर सकते हैं time remapping को आप access कर सकते हैं right click करके भी मैंने आपको fx पर बताया आप simply यहां पर भी जा सकते हैं fx में आपको मिल जाता है show clip keyframes जो कि आप fx पर भी click कर सकते हैं direct यहां पर आपको speed मिल जाता है तो यहां पर कुछ और options है like motion भी दिया हुआ position opacity आप इने वी यूज कर सकते हैं आने वाली वीडियो में आपको यह भी बता हुआ कि आप कैसे access कर सकते हैं इन सारे tools को so that's for it गया आज के premiere pro tutorial में हमने बात की कि आप premiere pro में अपनी वीडियो की speed को और duration को कैसे access कर सकते हैं कैसे उसे change कर सकते हैं with three different methods so आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like the video and subscribe to our channel अगर आपके वीडियो से लेटर कोई doubt है या फिर कोई suggestion है तो आप नीचे में comment करके बता सकते हैं so goodbye for today see you soon in the next video bye bye